अच्छा, मेरी तरह दुनिया की हर मम्मी की एक प्रॉब्लम तो पक्का है कि सुबह नाश्ते में क्या बना के देना है, या फिर किसी दिन बच्चे ने बोल दिया कि आज लंच में सब्जी पराठा नहीं ले जाना है तो फिर और क्या बना के दे। तो ऐसे सिचुएशन में ना एक ऑप्शन आप ये कंसीडर कर सकते हैं, चावल का चीला। सिंपल सा चीला बनता है और बहुत कमाल बनता है सीरियसली। तो इसके लिए ना हम एक रात पहले ही प्रिपरेशन करके सोते हैं, चावल भिगो के सोएंगे। अगर आप शाम के लिए बना रहे हैं ना तो फिर सुबह भिगो लीजिए। इन द एंड हमें कम से कम पाँच से छः घंटे भीगे हुए चावल चाहिए। अच्छे तरीके से धो लेंगे पहले और उसके बाद इनको मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे, बिल्कुल कम पानी के साथ, या फिर पानी ना डालें तो और भी अच्छा है। साथ ही में हम यहाँ पे ना दो बॉईल करे हुए आलू डाल देते हैं और इसके बाद इसको इसे एकदम स्मूथ जैसे डोसे के लिए ग्राइंड करते हैं एग्जैक्टली वैसे ग्राइंड कर लेंगे। लेकिन बहुत ज़्यादा हमें इसको पतला नहीं रखना है, लिक्विड ही नहीं रखना है, क्योंकि हम यहाँ पे डोसा नहीं बनाने वाले हैं। तो कुछ ये कंसिस्टेंसी होती है हमारे बैटर की, इस तरीके का हमें यहाँ पे चाहिए होता है। इससे हल्का सा पतला होगा तो भी चलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा लिक्विड ही हमें यहाँ पे नहीं बनाना है। तो ये हमारा बैटर बन के तैयार हो जाता है। अब लेते हैं पैन और पैन में डालेंगे सबसे पहले ऑयल। मैं यहाँ पे सरसों के तेल का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो घी का यूज़ भी कर सकते हैं या फिर कोई और ऑयल जो आप पसंद करें। साथ ही में जाएगा यहाँ पे हींग जीरे का तड़का और उसी के साथ में बारीक कट करके एक प्याज डाल देंगे। अब प्याज को ना बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे क्योंकि हम यहाँ पे बेसिकली ग्रेवी तो बनाने नहीं वाले हैं, बस हल्की सी ट्रांसलूसेंट हो जाए उस स्टेज तक ही पकाएंगे, क्योंकि चीले वगैरह में ना अगर हल्की सी कच्ची प्याज भी रह जाती है ना तो अच्छी लगती है। तो ये कुछ हमारी प्याज भुन गई है। इसके बाद हम यहाँ पे डाल देते हैं एक शिमला मिर्च, बिल्कुल बारीक कट करके डालेंगे क्योंकि अगर शिमला मिर्च के पीसेस बच्चों के मुंह में आते हैं ना तो बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। साथ ही में मैंने यहाँ पे एक टमाटर डाल दिया और उसी के साथ में हम हमारे सारे ड्राई स्पाइसेस डाल देंगे, जैसे नमक, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। साथ ही मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स डाली है और लास्ट में ना बिल्कुल थोड़ा सा पाव भाजी मसाला ज़रूर से डालेंगे। यकीन मानिए ये आधा चम्मच पाव भाजी मसाला ना इतना सही फ्लेवर देता है ना पूरी इसको स्टफिंग को। तो इस तरीके से मिक्स करेंगे और मसालों को अब बहुत ज़्यादा हमें पकाने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, बस हल्का सा पकाएंगे और उसके बाद हम इसको सीधा डाल देंगे हमारे चावलों वाले बैटर में। तो इस तरीके से देखिए ये डायरेक्ट हम यहाँ पे डाल देते हैं इस तरीके से और उसके बाद फिर अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और ये एक शानदार सा हमारा बैटर बन के तैयार हो जाता है। कोशिश करेंगे कि जो भी सब्जी हम इसमें यूज़ कर रहे हैं वो एकदम फाइन चॉप करें और इसके अलावा भी अगर आप और कोई सब्जी पसंद करते हैं तो वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं, जैसे कि मटर डालना चाहें तो डाल लीजिए, गाजर डालना चाहें तो डाल सकते हैं और, और कुछ। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे एक पाउच फ्रूट सॉल्ट का, यानी कि इनो का। इसकी जगह आप चाहें तो बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा पानी डाल के इसको एक्टिवेट कर लेंगे और इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और ये हमारा बैटर बन के तैयार है। अब मैंने यहाँ पे तवा लिया है, नॉन स्टिक तवा है मेरा। अगर आप आयरन तवे का यूज़ कर रहे हैं तो फिर उसको घी से पहले ग्रीस कर लीजिएगा, नॉन स्टिक को ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। दो चम्मच अच्छे से फुल भर के बैटर डालेंगे और इस तरीके से स्प्रेड कर लेंगे। इजीली स्प्रेड हो जाता है, लेकिन इसके बाद हमें इसको ढककर पकने देना है क्योंकि चावल हमने यहाँ पे यूज करे हैं वो भी कच्चे चावल, तो उनको स्टीम में पकना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरीके से ढक के पकने देंगे, दूसरी साइड फ्लिप करेंगे और उसको भी अच्छे से ढक के पकने देंगे। आप चाहें तो थोड़ा सा घी लगा सकते हैं, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। घी में पकाना चाहें तो पका सकते हैं और नहीं तो इस तरीके से भी बहुत सही बनता है ये। आप हरे धनिया और पुदीने की चटनी के साथ एक बार ये बना के देखिएगा, बच्चों को क्या बड़ों को भी बहुत पसंद आने वाला है। मैंने यहाँ पे टमाटो केचप के साथ सर्व किया क्योंकि मेरे बच्चों को टमाटो केचप अच्छा लगता है। और कैसा लगा वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। Thank you so much for watching. मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.